बिहार की सियासत ने एक बार फिर से करवट ली है। नीतीश कुमार ने लालू यादव से दोस्ती तोड़ एक बार फिर से एनडीए के कुनबे में वापसी की है। रविवार को नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। इसके अलावा उनके साथ छह अन्य मंत्रियों ने शपथ ली, जिसमें दो उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा ने भी शपथ ली। इनमें से विजय सिन्हा वो नेता है जिनकी नीतीश कुमार से एक समय तगड़ी झड़प भी हुई थी। तो चलिए जानते हैं बिहार के दो नए उप मुख्यमंत्री कौन हैं और उनका राजनीतिक सफर अब तक कैसा रहा। सबसे पहले बात विजय सिन्हा की करते हैं। भूमिहार समुदाय और आरएसएस बैकग्राउंड से आने वाले विजय सिन्हा बिहार में बीजेपी का बड़ा चेहरा है। यही कारण है कि हाल के दिनों में उनका राजनीतिक ग्राफ काफी तेजी से बढ़ा है। डिप्टी सीएम बनने से पहले वो इस समय बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष हैं। इससे पहले वो बिहार विधानसभा के स्पीकर भी रह चुके हैं। वो लखीसराय सीट से लगातार तीन बार उपचुनाव जीत चुके हैं। वो साल 2005 मार्च में पहली बार लखीसराय से विधायक चुने गए। इससे पहले संगठन के अलग-अलग कामों में भी वे एक्टिव रहे थे। साल 2000 में विजय सिन्हा को भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश संगठन के प्रभारी की जिम्मेदारी मिली थी। 2004 में बीजेपी के प्रदेश कार्य समिति के सदस्य भी वे बने। बीजेपी के किसान मोर्चा के प्रदेश महामंत्री भी वे बने। फिर बीजेपी ने उन्हें बेगूसराय और खगड़िया जिला का क्षेत्रीय प्रभारी भी बनाया था। वे नीतीश सरकार में पहले भी मंत्री रह चुके हैं। वहीं बात अगर सम्राट चौधरी की करें तो चौवन साल के सम्राट चौधरी कोईरी कुशवाहा समाज से आते हैं। सम्राट चौधरी ने 27 मार्च 2023 को औपचारिक रूप से बिहार के भाजपा प्रदेश अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया था। बिहार विधान परिषद में भाजपा के वे पूर्व नेता प्रतिपक्ष भी रहे हैं। वे बिहार के एक प्रभावशाली राजनीतिक परिवार से आते हैं। सम्राट चौधरी को भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त करने के पीछे बिहार में बीजेपी कुर्मी और कुशवाहा वोटों को साधने की कोशिश कर रही थी। चौधरी छह साल पहले बीजेपी में शामिल हुए थे। वे पहले लालू प्रसाद की आरजेडी और नीतीश कुमार की jdu में भी रहे। सम्राट चौधरी साल 2017 को बीजेपी में शामिल हुए, जो कुछ ही समय बाद नीतीश कुमार के साथ जुड़ गए। चौधरी ने नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली पिछली एनडीए सरकार के दौरान पंचायती राज मंत्री के रूप में भी कार्य किया। परबत्ता से बिहार विधानसभा में उनके दो कार्यकाल रहे हैं। वह राबड़ी देवी सरकार में मंत्री भी रहे। उनका राजनीतिक करियर साल 1999 में शुरू हुआ। सम्राट चौधरी के पिता अनुभवी राजनीतिज्ञ शकुनी चौधरी आरजेडी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव के करीबी रहे। शकुनी चौधरी खगड़िया से कई बार विधायक और एक बार सांसद रह चुके हैं। इसके अलावा वह समता पार्टी के संस्थापक सदस्य भी रहे, जिससे मूल रूप से नीतीश कुमार जुड़े थे। सम्राट चौधरी की मां पार्वती देवी भी तारपुर विधानसभा सीट का प्रतिनिधित्व कर चुकी हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। खबरों से जुड़े ताज़ा अपडेट के लिए वनइंडिया हिंदी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।